हेलो गाइस असलाम अलेकुम एंड वेलकम टू मैं चैनल टेक्निकल खबरी और मैं हूँ आप लोग के साथ तलहा तारिक कि कि आप लोगों को मैंने बताया था कि मैं बताते हैं आप लोग से अपलोग कर ने बता o area को कि वर्डों प्रस चैनल पर lazy do वाणि मन29 एलेका है तो यो मेरी पाली वीडियो था यहा हैं अप लोग देख सकतें और आप लोगों को पता चाल रहेगा कि आप लोग किस तरह से free में RDP ले सकते हैं तो अब यह था हमारा पहला step आप हम चलते हैं तूसरे step की तरफ जब आप लोगों को free में RDP मिल गई जैसे कि मैं भी आप लोगों को यहां पर दिखाता हूं कि मुझे यहां पर जब आप वो वीडियो देखेंगे आप लोगों को समझ आ जाएगी हमें क्या कर रहा हूं यहां पर यह में एक free RDP generate कर रहा हूं तो हम wait करते हैं हमारी RDP generate हो जाए उसके बाद मैं आप लोगों को बताता हूं कि next step जो है वह आपने watch time complete करने के लिए जो follow करना है उसमें आप लोगोंने क्या करना है तो हम लोग थोड़ा wait कर लेते हैं जब तक कि हमारी जो RDP है वह यहां पर generate हो जाए तो इसका हम थोड़ा से यहां पर यह 5 minutes कह रहा है लेकिन यह उससे पहले ही जो है वह जलती से generate हो जाएगा और इसके लावा guys जिसने चैनल को subscribe नहीं किया हुआ तो support करें subscribe करें इसी तरह की मजीद videos के लिए तो वीडियो को like भी किजएगा अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो आप लोग देख सकते हैं मेरा जो free में RDP है वो एक minute के अंदर अंदर जो है वो create हो चुका है यह slow इसलिए चाल ला है क्यूंके मेरा internet slow है नहीं तो यह फोरन से आपके पास काम करेंगा और मैंने यहां पर downloadings लगाई है तो इस वाजा से जो है यह थोड़ा slower कर रहा है लेकिन आप लोगों के पास यह फोरन जैसे आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोगों के पास जल्दी से Chrome browser download करना पड़ेगा तो आप लोग वो कैसे कर सकते हैं उसके लिए simply आप लोगों को Google पर जाना है और Google पर जाके आप लोग जो है वो RDP download कर सकते हैं अगर आप लोगों के पास इस तरह का कोई issue आता है कि आप लोगों को Windows जो है वो यहां पे आप लोग देख सकते है अगर आप लोगों के RDP में है तो ठीक है नहीं तो आप Microsoft Edge को यूज करके Chrome browser जो है वो easily download कर सकते हैं अब आप लोगों के क्या करना है आप लोगों के पास Chrome browser डाउलोड हो चुका आप लोगोंने simply इसको open करना है और यहां पे आपने search करना है Chrome profile generator आप लोगोंने simply जो है यह search करके enter press कर देना है और आप लोग यहां पे RDP की speed भी देख सकते हैं और second step यहां से आप लोगों को सबसे पहले time increase करना है यहां आप लोगोंने नहीं बूलना अगर यह 3 मिनट होगे तो RDP close जाएगा तो आपने simply यहां पे extend करना है आप लोग generator आपने इसको free में यहां से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं तो मैंने जैसे एक ट्लिक की आप लोगों के सामने यह आप लोग देख सकते हैं यह एक software है जिससे आप जो है वो instantly unlimited chrome profiles create कर सकते हैं आप लोगों को यहां ओपर जाके और create profile वगएरा कुछ भी नहीं करना एक मिनिट के अंदर अच्छे खास से जो है वो chrome के profile create कर सकते हैं तो हम जो है वो scroll down करेंगे इसको थोड़ा सा तो यह मेरे पास लोग इसलिए चाल रहा है जैसके मैंने आपको दिखाया हम इसको और scroll down करते हैं जहां से हम इसको download कर सकें तो हम इसको और scroll down यहां पर आप लोग देख सकते हैं हमारे पास यह download now का link है जिसे हम जो है इस Chrome browser CORD on sorry Chrome profile generator को download कर सकेंगे तो हम थोड़ा सा जो है इसका गुद कर लेते हैं जब तक ओके तो यहां पर आपने simply console करना है जब आप इस पर click करेंगे तो यह आपको यहां पर redirect करेगा आपने simply download पक्र करना है और download anyway पर click करेंगे तो यहां पर आप लोग देखेंगे या आप लोग को बोलेगा कि से कोई वाईरस है लेकिन ऐसा कुछ भी यह आप लोग ने simply की पर click करना है तो आप लोग के पास यह download हो जाएगा आप इधर से ही इस पर जब क्लिक करेंगे तो यह आप लोग के पास open भी हो जाएगा direct यहाँ पर तो हम जो है दुबारा से इस पर click करते हैं और अपने chrome browser को जो है वो फिलहाल के लिए हम close कर देते हैं तो आप लोग देख सकते हैं हमारे पास यह जो है प्रोसेसर ज्यादा IDP के अब उतने ज्यादा profile generate कर सकते हैं लेकिन यह जो मैं यूज कर रहा हूं यह फ्री है और आप लोग भी इसको लिए तो आप सिंप्ली इस chrome browser पर click करेंगे और यहां पर आप लोगों को web store नजर आएगा आप लोग इस पर click करेंगे उससे पहले आप लोगोंने क्या करना है यहां पर desktop पे text file create करनी है जब आप यहां पर show more option पर click करेंगे new पर जाएंगे और text document आपने create करना है इसमें आप लोग ने वीपीएंज के link save करने हैं तो मैं यहां पर लिखतेता हूं वीपीएंज और यहां पर मैं लिखतेता हूं सबसे पहले आप लोग ने डाउनलोड करना है Zenmat तो हम जाते हैं Chrome browser में और यहां पर हम जो है वो web store में आ चुके आप लोग ने यहां पर search करना है Zenmat तो आप लोग Zenmat search करेंगे तो आप लोग के पास यह free VPN सबसे पहले आ गया आपने इस पर click करना है और इसको अपने Chrome browser में install कर लेना है add to Chrome करना है आपने add extension करना है और यह जो है वो download जायागा आपने उसके बाद इस link को copy करना है यहां से और text document में Zenmat के नीचे आपने paste कर देना अब दूसरा VPN आपको download करना है urban VPN तो उसके लिए हम जो है वो urban लिख लेते हैं सिर्फ और उसके लिए अब store पर जाना है और यहां पर आप लोगोंने लिखना है जैसे आपने Zenmat लिखा था यहां पर आपने लिखना है urban VPN तो मैं यहां पर urban VPN सेर्च कर लेता हूं तो यह थोड़ा slow चलने लग पड़ा है लेकिन हम इसका थोड़ा वेट कर लेते हैं हम लोग देख सकते हैं यहां पर हो गया है तो आप लोगों को urban VPN डाउनलोड करना है इसके बाद तो यह आप लोग देख सकते हैं यह वाला VPN है हमारे पास इस पर मैं क्लिक करूँगा और add to chrome करूँगा और यहां पर add extension पर क्लिक करूँगा तो यह मेरे पास जो है यह वाली extension भी हो गई मैं यहां से link को copy करूँगा और chrome में जाके यहां पर paste कर दूँगा आप हमें तीसरा जो चाहिए वह हम कोई भी आप लोग यूज़ कर सकते हैं लेकिन मैं यहां पर browse यूज़ करता हूं तो simply जो है इसी तरह से Chrome Web Store पर जाऊंगा यहां पर सर्च करूँगा ब्राउज़ेक VPN तो यह वाला हमारे पास ब्राउज़ेक VPN भी यहां पर आ चुका है अब आपने क्या करना है add to Chrome simply उसी तरह से और यहां पर इसका link जो है वह आपने टॉप से copy कर लेना है और इसको भी text document में जाके आपने यहां पर paste कर देना है तो आप लोगों को इस फाइल को अब यहां पर save कर लेना है फाइल को save करना है इसको close करना है और आप लोगों के पास जो है वो यह सारे VPN आपने install कर लिए तो गाइस उमीद है यहां तक आप लोगों को समझ आ चुकी होगी इस वीडियो में हमने क्या किया ह हमने simply जो है वो Chrome डाउनलोड किया अपने RDP में उसमें हमने VPN इंस्टॉल किया है और एक text document की जो है वो हमने file create किया अपनी profile generate किया हमने Chrome की अब मैं आप लोगों को इससे next video में बताऊँगा कि इसके बाद आप लोगों ने किस तरह से अपनी वीडियो को YouTube की वीडियो को watch time क के लिए यहां पर use करना है तो जिसने पुरानी वीडियो नहीं देखी वो भी देख लें यह वाली वीडियो भी देख लें और कल जो है वो इन्शाला जो है इससे next video जिसमें part 3 होगा जो उसमें मैं आप लोगों को मजीद इसके बाद वाला step जो है वो बताऊँगा तो अगर आप लोगों को कोई question है तो अब मुझे आप मेरे channel की profile में जाकर आप लोग इंस्टा पर भी DM कर सकते हैं टेली ग्राम पर बिक्टर सकते हैं और डिस्कॉर्ड पर भी आप लोग मुझे contact कर सकते हैं तो अपना ख्यार लखिएगा टेक कियर अलाहाफिज